हैं जिंधा रहीए हम कोcek हैं जो ज़िए जिनदा रही है अज जित्रा मुड़दा करते रहीएगा उत्रही खतम हो जाइए गाल मैंने ठाहि था वो लागू हो गया है कि अधर नहीं करेगा और कोई इधर नहीं करेगा तो एक्सन होगा अरे आप जाने ना पहले कुछ पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं आप अपर इस सुनेंगे आप कि सारा काम सरकार की तरफ से किया जारा आप गडबर कर रहे थे अभी हम सब को सुधार कर दिया एक-एक काम कर दिया और आप लोग बोल रहे हैं और कल ही हमने को दिया लागू हो गया और कहिएगा अधिकारी को हटाए यह आपको अधिकार है सरकारी अधिकारी को किसी चीज से हटाने का और उसका मांग करना आपका गलत है यह बिलकुल गलत है इमानदार आदमी के खिलाफ आप लोग करवाई कर रहे हैं जो सबसे इमानदार है उसके खिलाफ करवाई करते हैं एसे अधिकारी जो किसी का धंदा इधार उधार नहीं सुनता है और उसी के खिलाफ अक्शन लेते बहुत गलत बात है और आप लोग आप लोगों को जितना मरजा करना है उत्रा जोर से हंगामा करिये यही करते करते दो साल की अंदर आपरे में हंगामा करते रहिए गाल मैंने खाल धिया था वो लागू हो गया है अरे सुनिए भाई अरे सुनिये मानने मुहमंदी बोला हल्ला करिये खाली कर सुनिये और वास सुनिये खाली ही हमने कह दिया है आप जान लीजिए जो होगा दस बज़े से लेकर के चार बज़े तक के लिए और शिक्षकों सुना आप नहीं जानते हैं शिक्षकों को अरे आप तक पढ़े नहीं हैं आप जानते हैं सुनिया हम कह रहे हैं ध्यान सुन लिजिए कल ही हमने कह दिया है पढ़ाई का तो दस से चार लेकिन टीचर्स को जो बच्चे दस बज़े से पढ़ेंगे तो टीचर को पंदरह मिनट पहले आ जाना चाहिए यहीं तरीका है अरे क्या बात करते हैं दस बज़े लड़का करके बैठेगा अब वो दस मिनट पहले नहीं आएगा तीचर्स भी पंदरह मिनट पहले आ जाएगा ताकि बच्चों की पढ़ाई दस बज़े से और चार बज़े तक पढ़ाई पुरी हो जाएगी तो वो पंदरह मिनट के बाद चला जाएगा यही है नियम पहले से, इसका मतलब आप लोगों को पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है, हमको लगता है, इमनों को मालूम नहीं है, टीचर को हमेशा बच्चों बच्चीयों के दस मिनट, पंदरह मिनट पहले स्कूल में आना पड़ता है, तो उसको तो 15 मिनट पहले आही जाना 10-15 मिनिट के अंदर चला जाएगा यही तरीका है यही हमने कह दिया कोई धर धर नहीं करेगा और कोई धर धर करेगा तो एक्सन होगा अरे आप जानिये ना पहले कुछ पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं अब अपने ही सुनेंगे आपको अब मानिय मुख्मंदी जी ने कह दिया उसका जाएए अपने सन बेढ़िये